हेलो फ्रेंड मैं तन्वीर हमद और आप देख रहे हैं ये मेरा शैनल टी यार बहादुर पूर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि इंक जेट प्रिंटर से मैंटर खोलता है कि नहीं खोलता है उसी को ट्राइ करने वाले हैं हम आज के इस वीडियो में आप देख रहे हैं ये मैं अपने कंप्यूटर में मेटर तयार कर रहा हूँ जिसको मैं इक्सपोज करूंगा आप देख लिए ये मैंने प्रिंटर सेलेक्ट किया है एल 220 आपको नजर आ रहा होगा ठीक है मेटर यह यह वनली फार ट्राई मैंने उसको फांट साइज जो है 100 किया है ज्यादा किया है नीचे वाला फांट साइज 100 है आपको मैं प्रिंटर भी दिखा दूँ यह देख लिए यह मेरा प्रिंटर एल 220 यह इंक जेट प्रिंटर है यह लेजर नहीं है लेजर से हम मैटर खोलते हैं आसानी से खुलता है लेकिन इसे नहीं खुलता है यह देखिए मैंने इस पे प्रिंट निकाला यह फोटो कापी वाले पेपर पे यह ट्रेसिंग पेपर पे नहीं है किस पे हमने निकाला यह फोटो कापी वाले पेपर पे क्योंकि ट्रेसिंग व पहले हमने फोटोकाप्य आले पर प्रिंट कर लिया है और ये दूसरी बार इस पर हम प्रिंट कर रहे हैं ये देखिए हमारा ट्रेस्टिंग पेपर पर प्रिंट हो गया है बहले आप देखिए यहां पर यहां जर्ण सारो यहां पर देखिए जो प्रिंट leaders Um इtones घॉए जो ट्राइ लिकार उसका जिवा tumis या desto नहीं है आया हा हे फाइं यह देखिए यह फाइंस साई चाहषा यहिए फ्रण साई है यह मद्वाद्ध a-20 जो आर हैं वह तर देख रहे हैं और बहुत जीव ज्यादा हलका आया यह इदर से उधर मतलब दिख जा रहा है इसे अच्छर के बीच से भी जब कि वह नहीं दिखना चाहिए देख रहे हैं आप T में भी आया है और R में भी आया है यह फोटोकापी वाला पेपर है हमारा इल पे बिल्कुल सही आया है इसे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन यह ट्रांस्पेंटी नहीं हुए है आप देख सकते हैं फांट साइज मैंने छोटा बड़ा सब किया है क्योंकि ब गिराके लगा देंगे यह फोटोकापी वाला पेपर है यह सरसों का तेल है तो यह ट्रांस्पेंटी हो जाएगा जैसा कि एक वीडियो में मैंने बताया था अभी हम इसको ट्रांस्पेंटी बना रहे हैं अच्छे तरीके से तेल को लगा देंगे जितना हमारा मैटर है तो यह ट्रांस्पेंट्ट्व बन जाएगा फिर उसके बाद इसको एक्स्पोज करते हैं तो कि उस पे तो रोसनाई फाइल गई है लेकिन इस पे रोसनाई फाइली नहीं है तो ट्राइ करते हैं यह देखिए यह ट्रेसिंग पेपर है जो रोसनाई फाइली हुई है और यह हमारा फोटोकापि वाला पेपर है वाइल पेपर ग्रेंड सेंचुरी इसमें रोसनाई नहीं फाइली है अब हम काट लेते हैं हो ईसा जितना हमको प्रिंट करना देखिए हमने दूनों काट लिया है अब दुनों को हम आसकॉच करने जा रहे हैं देखें कौन सा इसपोच होता है कौन सा नई होता है यह जो मेरे आद में यह इप्शन वाला है कर दिया अब उस पर इसको उल्टा करके रख देते हैं कि ऐसे दोनों ही ट्रांस्पेंट्वी लग रहा है समझ मेंने जा रहा है कि कौन सा है अब हम इसको दूब दिखाएंगे कोटिंग मेरा बताया वह तरीका जो मैंने कोटिंग किया था वही वाला है हम पचास तक गिंते गिनेंगे मुझसे एक दो तीन चार पांच छे साथ नव दास आईए अब हम उसको दूल लें यहां पर वीडियो मैंने थोड़ा फास्ट कर दिया है यहां बार मैंटर हार्ड हो गया है यह नहीं खुला क्योंकि टाइम हमने ज्यादा दिखा दिया था पहली बार में हार्ड हो गया है मैंटर नहीं आया है अब हम दोबारा ट्राइ करते हैं सब कुछ होई ही सेम है बज दोबारा ट्राइ करते हैं इसमें टाइम थोड़ा सा हमने कम कर दिया उसमें हमने साथ या पैसट पूरा कर दिया था अब इसमें पचास ही करेंगे बलकि वह सकता है उससे भी कम और 40 ही हमने किया है यह वीडियो फास्ट किया गया है क्योंकि पहले मैंने वीडियो बना लिया आवाज बाद में डाल ला हूँ आप लोगों से कई लोग फूछ रहे थे मतलब इंक जेट प्रिंटर से मेटर खूलेगा कि नहीं कुलेगा तो बस उसी के लिए मैं यह वीडियो बनाया हूँ और ट्राई भी किया हूँ वीडियो में ही मैं लिजिए कि ट्राई है हम पानी डालके हाथ से हलका हलका रगड़ाएं आप देखिए यह मेटर हमारा खुला हुआ है जहां पर नहीं कुला है वहां पर हम अपने हाथ को हाथ के इसारे से हलका सा रगड़ देंगे वह मेटर हमारा आ जाएगा यह हमारा मेटर खुल चुका है आप देख सकते हैं यह देख लिए यह हमारा मेटर खुल गया नीचे वाला जो है यह फोटोकाप्य वाला पेपर है और उपर वाला जो है वह ट्रेसिंग पेपर है बल्कि जो फोटोकाप्य वाला पेपर है उससे अच्छा आ जाए टेसिंग पेपर के मुकाबिले में फोटोकाप्य वाले पेपर का इक्सपोज अच्छा आया है क्योंकि इस पर इंग जो हमारा है वो फाहिला नहीं है हां अगर बोल्ड लेटर हमको प्रिंट करना है जो मोटा है जैसे माली जो वनली फार ट्राई जो मैंने लिखा है अगर इतना बड़ा लेटर हमको प्रिंट करना है यह देखिए आप ट्राई के पास सही नहीं है तो इंग जेट प्रिंटर से हम प्रिंट कर सकते हैं लेकिन अ हो तो करें नहीं तो लेजर प्रिंटर का इस्तमाल करें हूं